नमस्कार, आदाब। जब भी कोई महिला गर्भवती होती है और उस दौरान उसे कोई प्रॉब्लम हो जाती है, जैसे सर दर्द, पेट दर्द, जुकाम, सर्दी इत्यादि, तो उस कंडीशन में ऐसे ही कोई दवा नहीं दी जा सकती है। बहुत सी ऐसी दवाइयाँ होती है जो Pregnancy में सेफ नहीं रहती है, भ्रूण को हानि पहुँचा सकती है। तो ऐसे में जानना ज़रूरी है कि इस कंडीशन में कौन सी दवा दी जाती है जो कि Pregnancy में सुरक्षित हो। यहाँ पर हम कुछ प्रॉब्लम के बारे में बात करेंगे जो एक गर्भवती महिला को हो सकती है। पहला प्रॉब्लम है पेन यानी कि दर्द। जब भी किसी गर्भवती महिला को दर्द होता है, ये दर्द या किसी चोट के कारण हो या मोच के कारण हो, तो इसमें एनाल्जेसिक दवा दी जाती है। एनाल्जेसिक दवाइयाँ पेन किलर होती है जो दर्द को कम करती है। Pregnancy के कंडीशन में सभी पेन किलर दवाइयाँ सेफ नहीं रहती है, तो इस कंडीशन में पैरासीटामोल दी जा सकती है जो कि एक सेफ मेडिसिन है। पैरासीटामोल की कितनी डोज यूज़ करनी है ये अपने डॉक्टर से सलाह ले सकते हैं। अब नेक्स्ट प्रॉब्लम है उल्टी यानी कि vomiting के लिए। यदि किसी गर्भवती महिला को उल्टी आती है तो ऐसे में कौन सी दवा को यूज़ किया जा सकता है? देखिए, जो मेडिसिन उल्टी के लिए यूज़ की जाती है उसे एंटी इमेटिक्स कहते हैं। तो इसमें तीन तरह की दवाइयाँ यूज कर सकते हैं, डॉक्सिलाएमिन, डाइमेनहाइड्रिनेट और ऑन्डेनसेट्रॉन। अब नेक्स्ट प्रॉब्लम है कॉन्स्टिपेशन यानी कि कब्ज। तो इसके लिए कौन-कौन सी दवाइयाँ Pregnancy में यूज़ की जाती है जो कि सेफ है? तो पहली दवा है इसफकोल, दूसरी है लैक्टुलोज और तीसरी दवा है ग्लिसरीन सपोजिटरी। तो ये तीनों दवाइयाँ Pregnancy के दौरान यूज की जा सकती है। नेक्स्ट प्रॉब्लम है हाई ब्लड प्रेशर। यदि किसी महिला का Pregnancy के समय ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है तो ऐसे कंडीशन में कौन सी दवाइयाँ सेफ होती है? तो यहाँ पर तीन दवाइयाँ हैं जो कि Pregnancy के दौरान सेफ होती है, मिथाइल डोपा, निफेडिपिन और लेबेटिलोल। यदि किसी महिला को Pregnancy के दौरान इन्फेक्शन हो जाता है तो कौन सी एंटीबायोटिक सेफ होती है? तो पहली एंटीबायोटिक है सिफालेक्सिन, दूसरी एजिथ्रोमाइसिन और तीसरी है एमोक्सिसिलिन। ये सब दवाइयाँ Pregnancy के समय डॉक्टर द्वारा यूज की जाती है। नेक्स्ट प्रॉब्लम है एलर्जी। यदि किसी महिला को Pregnancy के समय एलर्जी हो जाता है, जैसे सर्दी जुकाम होना, छींके आना, आंखों से पानी आना, तो इसके लिए एंटी एलर्जिक दवाइयाँ यूज़ की जाती है, जैसे diphenhydramine, levocetirizine, loratadine etcetera medicine use कर सकते हैं जो कि सेफ होती है।
यदि किसी प्रेग्नेंट महिला को फंगल इन्फेक्शन हो जाता है तो ऐसे कंडीशन में कौन सी दवा सेफ होती है? तो इस कंडीशन में एम्फोटेरिसिन बी टैबलेट दी जाती है, जो कि डॉक्टर के सलाह से डोज लेनी चाहिए। अगर किसी महिला को Pregnancy के दौरान अल्सर यानी कि छाले हो जाते हैं तो इसके लिए रैनिटिडिन, लैंसोप्राजोल, गैविस्कोन एटसेट्रा दवाइयाँ दी जा सकती है। यदि किसी महिला को Pregnancy के दौरान पेट में दर्द हो तो उसके लिए ड्रोटावेरिन, फ्लोरोग्लूकिनोल इत्यादि दवाइयाँ सेफ होती है। ये थी जानकारी Pregnancy के दौरान जो सेफ मेडिसिन है उसके बारे में। इन सभी दवाइयों के डोज और ड्यूरेशन अपने डॉक्टर के गाइडेंस में ले सकते हैं। धन्यवाद।